कि लिए बहुत इंपोर्टेंट में मैं आटिकल फॉरुपीज एक्स एंड सेल सिट फॉरुपीज फिप्टी सिक्स एक गैन ऑफ एक्स परसेंट फाइंड वैल्यू अफ एक्स हम लोग चामते हैं यह दिया हुआ है यह दिया हुआ है 56 और एस्पी का फर्मूला हम जाते हैं क्या होता है सीपी प्लस सीपी इंटू क्या गैन गैन परसेंट इस इकोल तू यह हो गया 56 अब देखिए सीपी दिया हुआ है बाइज एन अप्स कितने में एक्स में तो एक्स प्लस एक्स इंटू गैन परसेंट गैन परसेंट है एक्स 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 बाइट है इसकोल तू कितना 56 अब यहाँ पर इसको हम कर सकते है एक्स प्लस यह हो जाएगा कितना एक्स स्क्वाइट इस इकोल तू 56 अब यह हो जाएगा यह हो जाएगा 100 और यह हो जाएगा 100 अग्स होगा पिने प्लस एक्स स्क्वाइड इस इकोल तू 56 क्रॉस मल्टिप्लाइ करती जिये यह हो जाएगा सकते हैं क्या क्या 140 140 इंटु कितना 40 नहीं 140 इंटु 40 यह जाता है माइनस 56 हंडेड है तो अगर हम करते हैं यहां माइनस तो यह हो गया दूसरा माइनस फॉट्टि आइटु कितना है 140 तो दोनों में होता है हमारा माइनस 56 हंडेड इसमें भी होता है माइनस 56 लेकिन आपको प्लस करने से हमारा यह मिलिन तर्म आना चाहिए तो मिलिन तर्म किसमें आ रहा है माइनस 40 या प्लस 140 तो यह हो गया आपका कितरा हां प्लस का हं और यह वाला इसका मतलब करेक्टर है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या एक्स माइनस क्या 40 एक फैक्टर हो गया दूसरा फैक्टर हो गया एक्स और प्लस का इतना 140 इस इकोल तो 0 आया ना अब यह जब हो गया तो इसको सॉल्व कर लेते हैं बाइक्स माइनस 40 इंटो एक्स प्लस 140 इस इकोल टू जीरो प्रोड़क्ट रूल लगाएं यहाँ पर कौन सा जीरो प्रोड़क्ट रूल तो जीरो प्रोड़क्ट रूल काता है कि एक बार इसको जीरो कीजिए इस फैक्टर को जीरो कीजिए एक्स माइनस 40 इस गटो जीरो देर्फोर एक्स गटो करना 40 और एक बार इसको जीरो कीजिए तो एक्स प्लस 140 इस गटो जीरो तो एक्स प्लस 140 इस गटो जीरो तो यह CP है और CP किसी चीज का नहीं हो सकता इसलिए X is equal to कितना value आया 40 This is your required value of X